StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, 12 मार्च 1993 ये जो डेट है वो कोई भी भारतीय भूल नहीं सकता, स्पेशली मुंबई के लोग, क्योंकि इसी डेट को मुंबई के अंदर सीरियल ब्लास्ट हुए थे और ये दिन था फ्राइडे का और इसीलिए इसको ब्लैक फ्राइडे के नाम से भी जाना जाता है। और इसका जो मेन आरोपी था yakub memon, इसको फांसी पर भी चढ़ाया गया था 2015 में, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। लेकिन कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है। ये लेफ्ट साइड में जो आप देख रहे हो ये इसका बरियल साइट है, यहाँ पर इसको डेकोरेट कर दिया गया है और इसका वीडियो शेयर हो रहा है और इसी को लेकर जो कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है ये आप देख सकते हो। जो अभी-अभी चीफ मिनिस्टर बने हैं महाराष्ट्र के, उनके द्वारा बोला गया है कि strict action will be taken, ऐसा एकनाथ शिंदे का कहना है कि जो भी कुछ हुआ है ये सही नहीं है। तो ये पूरा मैं आपको बताऊंगा yakub memon कौन था और किस तरह से इसको पकड़ा गया, वो भी काफी इंटरेस्टिंग है, काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा UPSC की तैयारी अब आप कर सकते हैं दोस्तों StudyIQ के साथ, क्योंकि यहां पर आपको कई सारे फीचर्स दिए जाते हैं at a very affordable rate. You just have to use the code Ankit live ताकि ये पूरा कोर्स आपको सिर्फ 19,000 में मिल जाए। इसके अंदर आपको 900 plus hours of live teaching दी जाती है, नोट्स दिए जाते हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होता है, वीकली रिवीजन टेस्ट और Prelims के लिए कई सारी चीजें आपको मिलेंगी और साथ ही साथ एक मेंटर भी अलॉट किया जाएगा। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जैसा कि मैंने बताया कि 7 साल के बाद yakub memon जो है इसको 2015 में फांसी चढ़ाया गया था और इसको जहां पर बरी किया गया था लगभग 7 साल के बाद यहां पर एक वीडियो शेयर किया जा रहा है जिसमें उसका जो ग्रेव है उसको ब्यूटीफाई किया गया है। कितनी शर्मनाक बात है, आप सोच सकते हो एक आतंकवादी है जिसने लोगों को मारा था, तो उसका जो वीडियो शेयर हो रहा है ये लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है। जाहिर सी बात है नहीं पसंद आएगा और इसीलिए यहाँ पर मुंबई में महाराष्ट्र के अंदर जो पॉलिटिकल फाइट है वो एक प्रकार से स्टार्ट हो गया है। इसके ऊपर मैं वापस आऊंगा, लेकिन इसके पहले आपको जानने की जरूरत है कि yakub memon था कौन एग्जैक्टली। देखिए यहां पर yakub memon अगर आप देखोगे तो 1993 का सीरियल ब्लास्ट का convict था, इसको आरोपी बनाया गया था और फांसी पे भी चढ़ाया गया। इसको फांसी पर कहां पे चढ़ाया गया था? नागपुर सेंट्रल जेल में थर्टीएथ ऑफ जुलाई 2015 को, जब जो आखिरी पिटीशन होता है, क्यूरेटिव पिटीशन जिसको कहते हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया। फाइनली 2015 में इसको फांसी पर चढ़ा दिया जाता है। अगेन इसको लेकर भी बहुत कंट्रोवर्सीज हुई थी, करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो सब कुछ मामला पूरा चल रहा था। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये जो मेमन आप देख रहे हो ये ब्रदर्स थे, लगभग 6 ब्रदर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो यहां पर जो एक सबसे बड़ा मास्टरमाइंड था पूरे सीरियल ब्लास्ट का वो है आपका टाइगर मेमन। कई बार आपने सुना भी होगा, टाइगर मेमन बताया जाता है कि प्राइम सस्पेक्ट था इस पूरे bomb blast में और ये इस समय पाकिस्तान के अंदर है, ऐसा बताया जाता है। अब एग्जैक्टली कहाँ है क्या नहीं है नहीं पता, लेकिन ये पूरे जो मेमन ब्रदर्स आप देख रहे हो, छह मेमन, मेमन ब्रदर्स थे उसमें जो सबसे एजुकेटेड था वो yakub memon था, जिसको लेकर ये पूरी कंट्रोवर्सी हुई है। yakub memon अगर आप देखोगे तो इसने मुंबई के अंदर यहाँ पर मास्टर्स किया था इन कॉमर्स और आगे चलकर इसने अपने आप को एनरोल कराया था इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स में 1986 में, और फाइनली यहाँ पर चार साल के बाद वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाता है। सोच के देखिए, सीए बन जाता है 1990 में, और इसने अपनी खुद की जो अकाउंटेंसी फर्म है, इसका नाम आप देख पाओगे मेहता एंड मेमन एसोसिएट, ये यहां पर ये ओपन कर देता है। और बताया जाता है कि इसका जो एल्डर ब्रदर है टाइगर मेमन, वो धीरे-धीरे अपना जो क्षेत्र है वो मुंबई अंडरवर्ल्ड के अंदर बढ़ाने की कोशिश कर रहा था, मतलब टेररिस्ट एक्टिविटीज में जो है वो इसका बड़ा भाई धीरे-धीरे शामिल हो रहा था। और दूसरी तरफ खबर ये भी आती है, पता चलता है कि जो yakub memon है जो कि चार्टर्ड अकाउंटेंट था, वो अपने बड़े भाई का जो अकाउंट है वो संभाल रहा था। ठीक है, तो इनडायरेक्ट वे में वो भी एक प्रकार से टेररिज्म में जो है पार्टिसिपेट कर रहा था धीरे-धीरे। और बताया जाता है कि जितना भी क्राइम किया जाता था उसके बड़े भाई टाइगर मेमन के द्वारा, उसकी जितने भी फाइनेंसेस हैं जो भी कुछ है वो yakub memon जो है संभालता था। जाहिर सी बात है सीए था तो वो उसके लिए आसानी होती थी। यहाँ पर जो पुलिस है उनका तो बार-बार यही क्लेम है जो मैंने आपको बताया, लेकिन yakub memon अगर आप देखोगे उसका कहना था कि नहीं, मैंने यहाँ पर कभी भी अपने बड़े भाई का जो अकाउंट है उसको नहीं संभाला था, ऐसा yakub memon कहता था। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो जो प्रोब चालू हुआ, जो सीरियल ब्लास्ट हुआ था ट्वेल्थ मार्च 1993 को, जैसा मैंने आपको बताया कई सारे सीरियल ब्लास्ट हुए थे, बहुत से लोगों की मृत्यु हुई थी। तो यहाँ पर yakub memon के ऊपर फाइनली एक इल्जाम लगता है कि उसने जो फाइनेंस है इस पूरे ऑपरेशन के अंदर उसको अरेंज करने में मदद की थी और इसीलिए उसके ऊपर टेरर एक्टिविटी का चार्ज लगाया गया और साथ ही साथ उसके पास एक्सप्लोसिव रखने का भी चार्ज लगाया गया था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा yakub memon के ऊपर टेरर एक्टिविटी फैलाने का, क्योंकि उसने फंडिंग वगैरह प्रोवाइड की थी और उसके पास एक्सप्लोसिव भी पाया गया था, इसी को लेकर यहां पर उसको convict किया गया था। चलिए यहां पर एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं किस तरीके से उसको अरेस्ट किया गया। बताया यह जाता है कि जो मुंबई के अंदर सीरियल ब्लास्ट हुआ था उसके पहले ही yakub memon और जो उसकी पूरी फैमिली है वो शिफ्ट हो गई थी दुबई में, और फिर दुबई से वो फाइनली शिफ्ट हो गए पाकिस्तान में। आपको पता ही है यहाँ पर जो भी टेरर एक्टिविटीज वगैरह करता है वो फाइनली पाकिस्तान में ही शिफ्ट हो जाता है, अक्सर हमें ये देखने को मिला है। और आगे चलकर जब पुलिस ने जो सीरियल ब्लास्ट की इंक्वायरी स्टार्ट की तो पता चला कि जिस व्हीकल के अंदर ब्लास्ट किया गया था वो व्हीकल ट्रेस की गई है मेमन फैमिली में, और फाइनली यहां पर जो कार थी वो पता चला कि वो उन्हीं की है, और इसीलिए पुलिस को पता लगा कि yakub memon जो है वो इसके अंदर शामिल है। लेकिन जैसा मैंने बताया yakub memon तो कहाँ है, वो पाकिस्तान में चला गया। क्वेश्चन ये है कि वो भारत कैसे आया। एक्चुअली बताया यह जाता है कि पाकिस्तान के अंदर भी जो वहां की इंटेलिजेंस एजेंसीज है वो भी लगातार मॉनिटर करती रहती थी yakub memon को, और yakub memon को ये चीज़ पसंद नहीं आया और फाइनली उसने डिसाइड किया कि वो भारत जाएगा, और भारत के अंदर वो कई सारे लॉयर्स के टच में आया और उसको ऐसा लगा कि वो भारत चला जाएगा तो लॉयर्स के साथ टच में आके केस वगैरह लड़के मामला सलट जाएगा, ऐसा उसको फील हुआ होगा। तो फाइनली वो भारत जो है वो आ जाता है, रिटर्न हो जाता है लगभग 18 महीने के बाद। और पुलिस का ये दावा है कि सीबीआई ने yakub memon को न्यू दिल्ली में 1994, फिफ्थ अगस्त 1994 को न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन जो है जो है वहां से गिरफ्तार किया था। लेकिन yakub memon का कहना है कि मैंने तो अपने आप को खुद को सरेंडर किया था नेपाल में 1994 में। तो दोनों के अलग अलग बयान देखने को मिलते हैं। खैर जो भी है, जब यहां पर yakub memon वापस आ गया भारत, तो उसके बाद उसके बाकी के जो फैमिली मेंबर्स हैं, एट फैमिली मेंबर्स हैं, जिसमें उसकी खुद की वाइफ रहीन और उसकी जो एक छोटी बेटी है, वो लोग भी भारत रिटर्न हो गए थे। तो यहाँ पर ये जो अरेस्ट है वो आपको समझ में आया कि किस तरह से अरेस्ट किया गया। क्वेश्चन ये है कि उसको convict कैसे किया गया। देखो 2007 में फाइनली जो टाडा कोर्ट है मुंबई में, उन्होंने यहाँ पर सजा सुनाई और कहा कि ये आरोपी पाया गया है, yakub memon आरोपी पाया गया है। फिर उन्होंने या, yakub memon ने क्या किया कि हायर कोर्ट में अपील किया, हाई कोर्ट और फिर आगे जितने भी होते हैं। फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया उसका अपील 2013 में। 2013 में रिजेक्ट कर दिया और यहाँ पर फांसी की सजा सुनाई गई। और आपको पता है फांसी की सजा में आप प्रेसिडेंट से अपील कर सकते हो, मर्सी पिटीशन डाल सकते हो, लेकिन प्रेसिडेंट ने भी 2014 में मर्सी पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया था। और फाइनली जो मुंबई कोर्ट है उन्होंने फिक्स कर दिया कि इस डेट को यहां पर एग्जीक्यूशन किया जाएगा, फांसी लगाई जाएगी। और आखिरी में यहां पर उपाय बचता है किसी भी टेररिस्ट के पास, कोई भी जो आरोपी होता है उसके पास एक आखिरी यहां पर चांस होता है क्यूरेटिव पिटीशन का, कि वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर डाल सकता है फिर से। फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने ये पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को, और थर्टीएथ जुलाई 2015 को yakub memon को यहां पर फांसी दे दी जाती है। और जो उसका बरियल है जहां पर उसको दफनाया गया वो साउथ मुंबई के अंदर बड़ा कब्रिस्तान है, वहां पर उसको दफनाया जाता है। तो ये पूरा कहानी है उसके पीछे। अब हुआ क्या है कि रिसेंटली बताया जा रहा है कि कई सारे जो सोशल मीडियाज पर वीडियो शेयर हो रहे हैं जहां पर यह दिखाया जा रहा है कि उसका जो बरियल है, ये आप देख सकते हो यहाँ पर जिसको बरी किया गया था, पहले कुछ ऐसा होता था, लेकिन अब आप देखिए इसको किस तरह से ब्यूटीफाई किया गया है, सुंदर बनाया गया है। मार्बल के टाइल्स, मार्बल हो गया, कुछ चीजें लगाई गई हैं, एलईडी लगाया गया है और भी कई सारे लाइट्स वगैरह आप देख रहे होगे, पेड़ वगैरह पर यहाँ पर कई सारे लाइट्स लगाए गए हैं। तो एलईडी हो गया, लाइट्स हो गया, ये सब कुछ किया गया है। तो पुलिस ने, मुंबई पुलिस ने तो बताया जा रहा है कि अभी इन सबको रिमूव तो कर दिया है, साथ ही साथ मुंबई पुलिस का ये भी कहना था कि जहां पर ये सारी चीजें की गई हैं वहां पर और भी बाकी जो मेमन फैमिली के मेंबर्स हैं 14 अदर्स, उनको भी वहीं पे आसपास ही दफनाया गया है। लेकिन क्वेश्चन यह है कि इसको कब लगाया गया था। देखो मुंबई पुलिस अब ये कह रही है कि ये जो मार्बल आप देख रहे हो ना, मार्बल तो काफी समय पहले, लगभग 3 साल पहले लगा दिया गया था, लेकिन ये जो एलईडी लाइट्स हो गया, बाकी के जो लाइट्स आप देख रहे हैं, उसको अभी इसी साल मार्च के महीने में बड़ी रात, बड़ी रात को लगाया गया था। बड़ी रात बेसिकली एक मेजर फेस्टिवल होता है इस्लाम के अंदर, मुस्लिम्स के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। और इसमें बेसिकली ये कहते हैं कि आपकी डेस्टिनी तय होती है, आपने जो भी कर्म किए हैं, जो भी कुछ हुआ है, ईश्वर अल्लाह जो है उनका हिसाब लेता है और एक प्रकार से आपकी डेस्टिनी तय होती है कि आगे आप किस दिशा में जाओगे। तो वो बड़ी रात है। खैर जो भी है, यहाँ पर पुलिस का ये कहना है कि हमने तो ये सब कुछ हटा दिया और ये जो एलईडी लाइट्स वगैरह था वो बड़ी रात का वीडियो था जो कि लगातार शेयर हो रहा है। लेकिन पॉलिटिकल जो क्राइसिस मैंने आपको बताया, पॉलिटिक्स के अंदर तो आपको पता ही है कि जो बीजेपी लीडर्स हैं वो लगातार आरोप लगा रहे हैं जो शिवसेना गवर्नमेंट है कि शिवसेना की जब गवर्नमेंट थी, उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर थे, तो उनके रहते हुए ये सारी चीज़ें की गई थी। तो बीजेपी के द्वारा ये आरोप लगाया जा रहा है, फिर दूसरी तरफ से शिवसेना इधर आरोप लगा रही है। खैर जो भी है, आई होप कि ये जो पूरा कंट्रोवर्सी चल रहा था लगातार न्यूज़ में था, आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं, क्योंकि हम फेस्टिवल की बात कर रहे थे अभी बड़ी रात, तो मैंने सोचा एक फेस्टिवल का ही क्वेश्चन लिया जाए। क्या बता सकते हो कि मोआत्सु, मोआत्सु ये फेस्टिवल कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी अब आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आएगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।